नमस्कार दोस्तों, all money mantra में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कई सारे लोग कमेंट कर रहे हैं कि जब हम होल्डिंग से किसी स्टॉक को बेचते हैं तो बेचने के बाद अगर position में आते हैं तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट लॉस दिखाई दे रहा है, इसका क्या करना है और ये क्यों आता है। तो इसको समझने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आएगी तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं zerodha kite ऐप को ओपन कर लेता हूँ। इसके बाद आप देखिए यहाँ पर मार्केट वॉच दिखाई दे रहा है। हम यहाँ पर ऑर्डर्स के ऊपर क्लिक करेंगे। ऑर्डर के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मैं एग्जीक्यूटेड के ऊपर आपको दिखाता हूँ क्लिक करके। एग्जीक्यूटेड के ऊपर क्लिक किया मैंने तो यहाँ पर देखिए मेरा एक जो मैंने सेल किया है होल्डिंग का शेयर, वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है। अदानी इंटरप्राइज का सौ क्वांटिटी में मैंने शेयर सेल किया हुआ है दो सौ तिरासी रुपये दस पैसे के भाव पर। ठीक है, कंप्लीटेड यहाँ पर लिखा हुआ आ गया है। एग्जीक्यूटेड के अंदर ये स्टॉक है, मैंने सेल किया हुआ है। ये जो होल्डिंग का शेयर मैं बेच रहा हूँ आज, ये खरीदा किसी और दिन था, एक महीने के आसपास पहले खरीदा था मैंने। मतलब यह है कि आज नहीं खरीदा था, ये आज सिर्फ बेच रहा हूँ मैं इसको, खरीदा पहले था इसको। ठीक है, अब हम होल्डिंग्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ होल्डिंग्स में देखेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारा जो पहले से होल्ड में पड़ा हुआ स्टॉक था अदानी इंटरप्राइज का, एक सौ अट्ठासी रुपये बहत्तर पैसे पे खरीदा गया था और आज मैंने इसको दो सौ तिरासी रुपये दस पैसे के भाव पर बेच दिया है। ठीक है, तो अब यहाँ पर अगर बेचने से पहले आप यहाँ होल्डिंग में देखते तो आपको यहाँ पर प्रॉफिट दिखाई देता करीब नौ हज़ार के आसपास। प्रॉफिट वो तो मुझे मिलेगा ही, लेकिन मैं जब position में आता हूँ, यहाँ पर position के ऊपर क्लिक करके देखते हैं तो यहाँ पर भी प्रॉफिट लॉस दिखाई दे रहा है। अगर शेयर का दाम बढ़ जाता है, जिस भाव पे हमने बेचा था उससे ऊपर चला जाता है करंट भाव, तब यहाँ पर लॉस दिखाई देगा। अगर जिस भाव पे हमने बेचा है उससे नीचे आ जाता है करंट भाव शेयर का, तो वो प्रॉफिट दिखाई देगा। तो इसका क्या करना है, तो इसको लेकर के आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि आज आपने शेयर को खरीदा नहीं है, सिर्फ बेचा है। तो जो एप्लीकेशन है इसको ऐसा लग रहा है कि आज आपने शॉर्ट सेलिंग करी है, यानी पहले बेचा है बाद में खरीदेंगे। तो शॉर्ट सेलिंग के हिसाब से कैलकुलेट करके आपको यहाँ प्रॉफिट लॉस दिखा रहा है। आपको उससे कुछ लेना देना नहीं है, आप कुछ मत करिएगा, इसको जैसे वैसे छोड़ दीजिएगा। जब शाम को मार्केट क्लोज हो जाएगा उसके बाद स्टॉक का सेटलमेंट होगा। इसमें T one T two days भी लग जाते हैं, यानी जिस दिन आपने शेयर को बेचा है उसके एक दिन दो दिन का भी समय लग सकता है। ये जब सेटलमेंट होगा तो उस टाइम पे कैलकुलेट किया जाएगा कि भाई जो सौ शेयर आपने बेचा है ये क्या आपके पास पहले से था, अगर था तो आपका जीरो हो जाएगा। जितना आपने सौ खरीदा था सौ बेच दिया तो आपका हिसाब किताब बराबर हो गया शेयर का। लेकिन जो पैसा का बात है तो पैसा का जो प्रॉफिट आपको मिलेगा या लॉस जो आपका होगा वो यहाँ पर जो दिखाई दे रहा position के अंदर ये नहीं होगा, इससे आपका कोई लेना देना था ही नहीं। आपका जो प्रॉफिट या लॉस बनेगा वो आपके होल्डिंग में जो दिखाई दे रहा था वो बनेगा।
जैसे यहाँ पर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देखिए एवरेज प्राइस जो मैंने सेल किया है दो सौ तिरासी रुपये दस पैसे के भाव से सेल किया है, जबकि मैंने इसको जब खरीदा था तो एक सौ अट्ठासी रुपये बहत्तर पैसे के भाव पे ख़रीदा था। तो दो सौ तिरासी रुपये दस पैसे के भाव पे बेचा है और एक सौ अट्ठासी रुपये बहत्तर पैसे के भाव पर ख़रीदा था। तो कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर करीब करीब चौरानवे रुपये अड़तीस पैसे का प्रॉफिट एक शेयर पे मिल रहा है। चूँकि सौ शेयर थे तो नौ हज़ार चार सौ अड़तीस रुपये का मेरा प्रॉफिट हो रहा है, जो मुझे होल्डिंग में दिख रहा था बेचने से पहले। ठीक है, तो ये जो प्रॉफिट है यही मुझे प्रॉफिट मिलेगा। पोजीशन में जो प्रॉफिट लॉस दिखाई दे रहा है उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, आपको वैसे ही छोड़ देना है। होल्डिंग से शेयर बेच दिया, आपको कुछ नहीं करना है, वहाँ प्रॉफिट लॉस दिखाता रहे, उससे कोई फर्क नहीं है पोजीशन में। लेकिन होल्डिंग में जो आपको प्रॉफिट या लॉस दिखाई दे रहा था वही आपको मिलेगा। ठीक है, दो दिन टाइम लग सकता है मैक्सिमम, एक दिन में भी हो सकता है, मैक्सिमम दो दिन का टाइम लगेगा सेटलमेंट होके। जो भी पैसा है जो भी पैसा है वो आपके डीमेट अकाउंट में आ जाएगा। अगर आपको प्रॉफिट हुआ होगा तो प्रॉफिट आपके इन्वेस्टमेंट वाले पैसे में जुड़ करके आ जाएगा, ऐड होकर के आ जाएगा। अगर आपको लॉस हुआ है तो जो आपने इन्वेस्ट किया है उसमें से जितना भी नुकसान हुआ है, लॉस हुआ है, वो माइनस होकर के यानी कट करके जो पैसा बचेगा वो आपको मिल जाएगा।